राधे राधे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल monsoon glory पर। तो दोस्तों, flowers को देख के आप समझ ही गए होंगे कि इस वीडियो में हम किस पौधे के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको balsam plant से रिलेटेड सभी जानकारियाँ मिलेंगी। जैसे कि अगर आपके पौधे में कोई दिक्कत है, वो बड़ा नहीं हो पा रहा है, उसकी ग्रोथ अच्छी नहीं है या उसमें फ्लावरिंग नहीं आ पा रही है, तो कौन सी दिक्कत हो सकती है और उसे दूर कैसे किया जा सकता है, कैसे हम यहाँ पे फुल ब्लूमिंग ले सकते हैं। जैसे कि अभी आप मेरे पौधे में देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हुई है, लगभग सभी पौधे में काफ़ी अच्छी फूल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे और इसके कलर भी बहुत ज़्यादा प्यारे हैं। तो क्या दिक्कतें हैं, आपको क्या काम करना है जिससे काफ़ी ज़्यादा फूल आए, तो इसके लिए आप इस वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अगर आपके पौधे में फूल तो आ रहे हैं लेकिन कम आ रहे हैं, या फिर एक बार आने के बाद उनमें फूल आना बंद हो जाते हैं, तो आपको क्या काम करना है। तो सबसे पहले तो दोस्तों, फ्लावर आने के बाद आपको करना क्या है, आपको ध्यान देना है कि उसमें कहीं सीड पॉड तो नहीं बन रहे हैं, क्योंकि जैसा ही फूल सूखते हैं उसके बाद उनमें फलियां बनने लगती हैं। जैसे कि ये देखिए, तो ये एक बीज तैयार हो गया है और आप इस बीज का यूज़ कर सकते हैं दूसरे balsam plant को उगाने के लिए। तो दोस्तों, लेकिन आपको ध्यान रखना है, अगर आपको फ्लावरिंग चाहिए तो आपको पॉड को हटाते रहना है, ठीक है। आपको ध्यान देना है कि इसमें फलियां जो हैं ना बनने पाएँ और इसके साथ ही जो दूसरी सूखी हुई पत्तियां हैं या सूखे हुए फूल हैं उसे आपको लगातार हटाते रहना है। अगर आप ऐसा करते रहेंगे तो उनमें जो फ्लावर हैं वो हमेशा आते रहेंगे और जब तक इनका मौसम रहेगा तब तक आपको इसमें फ्लावर देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, हम यहाँ पे इतने सारे सीड पॉट को तोड़कर हटा रहे हैं। आपको थोड़ा सा भी मोह नहीं दिखाना इस चीज़ में, अगर आपको ढेर सारे फ्लावर पाने हैं तो। तो दोस्तों, कुछ लोगों की शिकायत होती है कि उनके पौधे तो हेल्दी हैं फिर भी उनमें फ्लावरिंग नहीं आ रही है। वो देखने में तो एकदम हेल्दी हैं, उनकी ग्रोथ अच्छी है, पर फिर भी उनमें फूल ना आने के कारण एक सिर्फ हो सकता है कि उन्हें प्रॉपर धूप नहीं मिल रही हो। तो दोस्तों, अगर आपने भी अपने पौधे को छाया में रखा है तो उसे तुरंत ही धूप में रख दें। फॉर एग्जांपल, ये देखिए, एक पौधा है जिसे मैंने घर के बाहर लगाया हुआ है, ये भी balsam का प्लांट है, लेकिन इसमें भी फ्लावरिंग नहीं आ रही है, जबकि ये कितना हेल्दी है, सिर्फ इसलिए क्योंकि इसे धूप नहीं मिल रही है। तो आप समझ ही गए होंगे कि balsam पौधों को धूप की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है ताकि वो फ्लावरिंग करें। फिर तीसरा काम आपको क्या करना है कि इसकी मिट्टी को आप चेक करते रहें। इसे बहुत ज़्यादा पानी नहीं चाहिए कि मिट्टी सौगी हो जाए, इसे बस हल्की नमी इसमें आप हमेशा मेंटेन रखें, बस इसे इतने ही पानी की ज़रूरत पड़ती है।
अगर आप इतना ही देंगे तो आपका पौधा जो है अच्छा ग्रो करेगा और उसमें काफ़ी अच्छे फूल भी आएंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आपने सीडलिंग तो लगा दी, पौधा भी तैयार हो गया, लेकिन उसकी पत्तियां टेढ़ी मेढ़ी हैं, वो अच्छे से ग्रोथ नहीं कर रहा है, तब उसे नाइट्रोजन वाली खाद की ज़रूरत पड़ती है। ऐसी खाद जिसमें उसे नाइट्रोजन मिल सके। तो इसके लिए आप यूरिया का यूज़ कर सकते हैं। यूरिया एक वाइट कलर की ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में आती है, जैसे कि ये मैं आपको दिखा रही हूँ। इसके आपको 10 से 12 दाने लेने हैं और मिट्टी को ये चारों तरफ थोड़ा सा गुड़ाई कर दें और उसे चारों तरफ हल्का सा डाल दें, ठीक है। और इसके बाद आप उसे मिट्टी से थोड़ा सा कवर कर दीजिए। तो इससे पौधे को नाइट्रोजन मिलेगी और आपका जो पौधा है वो काफ़ी जल्दी ग्रो करेगा, काफ़ी हेल्दी हो जाएगा। तो आपको ये काम करनी है। अब बात कर लेते हैं कि आपका पौधा हेल्दी भी है, सब कुछ है, आपने धूप में भी रख दिया, अब उसमें फिर भी फ्लावरिंग नहीं आ रही है। अब ऐसा तो रेयर केस ही देखने को मिलता है, क्योंकि balsam को अगर धूप में रखा जाए तो वो प्रॉपर फ्लावरिंग करता ही है, लेकिन फिर भी कभी-कभी उसमें फ्लावरिंग नहीं हो पाती है। हो सकता है मिट्टी में पोषक तत्व की कमी हो। इसके लिए आपको एक मग पानी लेना है किसी बाल्टी में। तो दोस्तों मैं इस बाल्टी का यूज़ करती हूँ हमेशा फर्टिलाइज़र बनाने के लिए। इसमें आपको डालना है सरसों खली। ये आपको किसी भी जहाँ पे तेल निकाला जाता है सरसों से, वहाँ पे आपको मिल जाएगा आराम से। ये 20-25 रुपए किलो के हिसाब से मिलते हैं। ये थोड़ा पुरानी हो चुकी है तो इसमें शाइनिंग नहीं है। आप जब लेंगे नया नया रहेगा तो उसमें थोड़ा सा ऊपर शाइनिंग रहती है। तो आपको थोड़ा सा लेना है और इसे आपको पानी में डाल देना है। तो मैंने एक मग पानी में यहाँ पे करीब 8 से 10 यहाँ पे सरसों खली डाला है। अब आपको इसे 2 दिन तक ढक करके किसी सीढ़ी प्लेस पे रख देना है। इसके बाद क्या होगा, इसमें फर्मेंटेशन होगा और ये जो सरसों खली आप देख रहे हैं ये इसमें घुल जाएगी अच्छे से और ये हल्का पीले रंग का हो जाएगा। तो आप इसे कैसे यूज़ करेंगे, इसके बाद आप इसमें 2 मग पानी और ऐड करेंगे। जैसे एक मग में हमने डाला है तो आप इसमें 2 से 3 मग पानी और ऐड कर दीजिए और इसके बाद ही उसको अच्छे से मिला लीजिए। मिलाने के बाद आपको इसे हर गमले में लगभग आधा मग आप पानी दे दीजिए, ठीक है। ये इस पर डिपेंड करता है कि आपका गमला कितना बड़ा है। फिर भी आप यहाँ पे आधा आधा मग जो है पानी सभी पेड़ों में अपने दे सकते हैं, या balsam के पौधे में अगर फ्लावर नहीं आ रहे तो दे सकते हैं, या आप किसी भी पौधे में दे सकते हैं। अगर आप वेजिटेबल गार्डनिंग भी करते हैं, उसमें अगर जैसे फूल आते हैं झड़ जाते हैं, तो आप ये फर्टिलाइज़र वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। काफ़ी ज़्यादा उसमें फिर आपको ब्लूमिंग देखने को मिलेगी और काफ़ी ज़्यादा पैदावार फिर वहाँ पे होती है। तो आप इस फर्टिलाइज़र को यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई ड्रॉबैक नहीं होता है। ठंड में तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा आप यूज़ कर सकते हैं। हर 20 दिन के बाद आप इसे दोबारा पौधे को दे सकते हैं, तो पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा। तो I hope कि दोस्तों आपको सभी इन्फॉर्मेशन balsam plant से रिलेटेड मिल गई होंगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।